17 जुलाई नू म्यंक 17 साल दा अचानक करंट लगन कारण उदी मौत हो गई सी हाला कि उस तो बाद सीनियर अधिकारी गवर्नर सारे थे मौके थे पहुँचे सी हाला कि उन्हों इदी फैंसिंग कार दिती गई और गवर्नर वलो साफ तौरते ओर्डर भी दिते गई के दस दिन दे अंदर अंदर इदी रिपोर्ट जिडिया ओ दिती जावे नाल दे नाल अलेक्टिसिटी डिपार्टमेंट दे दो अधिकारिया नो भी सस्पेंड कर देता गया तो अंदास दिये के म्यंक दी जेमतो आरे सी करीब सड़ेक सथ बजे उन्हें जद उत्थो क्रास करन दी कोशिश किती शाट कर दे चकर दे विच ते अचानक इस खंबे दे विच जिड़ा पोल है इदे बिलकुल थले वाइरिंग हो रखी ट्रांसफार्मर दे थले उदा ह काफी चीजा नो लेकि गवर्नर पंजाब चंदीगर दे परशाशक खुद एथे मौके दे पहुंचे सी अधिकारी थे मौके दे पहुंचे सी पूरा जायजा लेता गया हलांकि हुन इदी फैंसिंग कर दी गई है और एलेक्टिसिटी डिपार्टमेंट वलो एवी क्या ग हुए उदे मदे नजर वी चंदीगर दे परशाशक बनवारी लाल परोहित वलो सक्त निर्देश दिते गई ने तो अंदास दे के हुन दस दिन दे अंदल अंदर इदी रिपोर्ट देंद वास्ते कहा गया है दे नाल लाल थे हाला कि ये काफी बड़ा हाथसा हुए इसी क कर दे गार्द भी लगाई गया है सékोर्टी थे вिफिलहाल लाई गयी है कि किसे फित ना दी होर कोई अंगेली ना होवे किसे तरह होर कोई शॉर्ट कर जिड़ा हुए ना आपनावे क्योंकि ए पूरा हाला कि फैंसिंग भी किती हुए है जिस तना दे पोल ने उफेवी हु वो शुरू करता आ गया तो अंदास दे के हुन दो इदे विच अधिकारी सस्पेंड केते गई ने और रिपोर्ट मंगी गई है आखिर रिस्पॉंसिबिलिटी के इस दे बांदी है इस सारी चीज़ा नो लेके हुन मामला वी दर्ज हो चुक्या है चंदीगर्दे सेक्टर तिन पुलीस टेशन दे विच मामला दर्ज होया अन्नों दे खिलाफ ए मामला दर्ज होया और पूरीस हुन इदी पूरी इन्वेस्टिग अगन कारण उदी मौत हो गई सी हाला कि उस तो बाद सिनियर अधिकारी गवर्नर सारे थे मौके थे पहुंचे सी हाला कि उन्हें इदी फैंसिंग कर दिती गई है और गवर्नर वलो साफ तौरते ओर्डर भी दिते गईने के दस दिन दे अंदर अंदर इदी रिपोर्ट ज अगन कारण उदी मौत हो चुकी सी हाला कि उस तो बाद हॉस्पिटल लेके जाया गया लेकिन अनफॉजनेट म्यंक दी मौत हो चुकी और उस तो बाद काफी जड़ी है ये रिस्पॉंसिबिलिटी के इस दी बन दी है काफी चीजा नू लेकि गवर्नर पंजाब चंदिग पहुंचे जी पूरा जायजा लेता गया हला कि हुन इदी फैंसिंग कार दिती गई है और इलेक्टिसिटी डिपार्टमेंट वलो एवी क्या गया है कि इस तरह दे जिने भी पोल्स ने ट्रांसफार्मर्स ने जिना दी इस तरह दी वाइरिंग है उना दे पूरी सकत निर्देश दिते गईने तो अंदास दे के हुन दस दिन दे अंदर अंदर इदी रिपोर्ट देंद वास्ते कहा गया है दे ना लाल थे हलां कि ये काफी बड़ा हाथसा हो ऐसी का इस करके ते गार्द भी लगाई गया से क्योटी थे फिलहाल लाई गई है कि किसे भी ना दी होर कोई अंगेली ना होवे किसी तरह दा होर कोई शॉर्ट कर जड़ा है और ना अपनावे क्योंकि ए पूरा हला की फैंसिंग भी किती होई है दे नाल लाल होर वी सेक्टरां दे विच जिस तरह दे पोल ने उत्थे वी हुन फैंसिंग करन दा काम है ओ शुरू कर किता आ गया है तो अंदास दे के हुन दो इदे विच अधिकारी सस्पेंड किते गई ने और रिपोर्ट मंगी गई है आखिर रिस्पॉंसिबिलिटी के इस दी बांदी है इस सारी चीज़ा नो लाकि हुन मामला भी दर्ज हो चुका है चंदीगर्दे सेक्टर तिन पुलि इस भी इदे विच इन्वेस्टिगेशन कर चुकी है